नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore. आप सभी को ये तो मालूम ही होगा कि चाइना में कई दशकों तक वन Child Policy चला करती थी, जिसके तहत एक चाइनीज दंपत्ति को केवल एक बच्चा पैदा करने की अनुमति थी। लेकिन ऐसा नहीं है कि दूसरा बच्चा होता ही नहीं था, दो बच्चे होते थे, तीन भी होते थे कई लोगों को, लेकिन उसमें चाइनीज गवर्नमेंट ऐसे दंपत्ति पर फाइन लगाया करती थी। तो जिन माँ बाप के एक से अधिक बच्चे थे उन पर फाइन्स थे, कई तरह के जुर्माने थे, उन्हें सरकारी सुविधाएं नहीं दी जाती थी। तो इस तरह की पॉलिसी को अब फाइनली चाइनीज गवर्नमेंट 41 सालों के बाद हटा रही है। तो 1980 में लाई गई इस पॉलिसी को फाइनली चाइनीज गवर्नमेंट ने ऑफिशियली हटा दिया है और इसके पीछे क्या रीजन है इनको हम जानेंगे इस लेक्चर में। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि Unacademy पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी आने वाली स्पेशल क्लासेस के notifications भी आपको वहां पर प्राप्त हो जाएंगे। वैसे इनका लिंक नीचे पहले कमेंट में भी दिया गया है और इस लेक्चर का पीडीएफ आप pathfinder underscore UPSC Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। 20 जुलाई को चाइना की गवर्नमेंट ने ऑफिशियली ये अनाउंस किया कि चाइना में जितने भी परिवार हैं, दंपत्ति हैं, वो अब जितने चाहे बच्चे पैदा करें, सरकार उन पर किसी प्रकार का जुर्माना, कोई भी पेनल्टी या किसी प्रकार का लीगल केस नहीं करेगी। ये अनाउंसमेंट चाइना की सोसाइटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हम इसके बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि China is more than one sixth of humanity. तो इस तरह का जो निर्णय है हो सकता है कि भविष्य में भारत में भी आए। आप जानते ही हैं कि इस वक्त पार्लियामेंट में पॉपुलेशन कंट्रोल बिल है। आप लोग चाहते हैं कि उस पर एक वीडियो, अ, मैं बनाऊं तो नीचे कमेंट में मेंशन कर दीजिएगा। तो इस तरह की पॉलिसीज भारत में भी आ, आ सकती हैं, तो हमें उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए कि क्या उनका प्रोग्रेशन होता है। तो देखो, चाइना में ये जो पॉलिसी है ये चार दशकों से चल रही है। 1980 में इसको अनाउंस किया गया था वन Child Policy, कि एक दंपत्ति को एक ही बच्चा पैदा करना है और एक से ज्यादा अगर बच्चा होता है तो फिर उसमें बहुत सारी पेनल्टीज थी। फॉर एग्जांपल, जैसे कि भारत में आपको पता है कि राशन कार्ड होता है, उस, उसके माध्यम से राशन मिलता है, तो चाइना में राशन नहीं दिया जाता था ऐसे परिवारों को जिनमें दो बच्चे हो गए या तीन बच्चे हो गए। तो इस तरह की जो स्टेट सुविधाएं होती है, सरकार जो आपको सुविधाएं देती है, उनमें कटौती कर दी जाती थी। इनफैक्ट लोकल गवर्नमेंट्स को ये टारगेट दिया जाता था कि आपके इस प्रांत में या फिर इस, अ, जिले में इतनी आबादी होनी चाहिए, अगर इससे ज्यादा हुई तो आपके ऊपर यानी सरकार के लोकल गवर्नमेंट के ऊपर भी कार्रवाई करी जाएगी। इन टारगेट्स को पूरा करने के लिए चाइनीज लोकल अथॉरिटीज अपने स्तर पर बिना केंद्र सरकार की अनुमति के और सख्त नियम लागू कर देते थे, जैसे कि जबरदस्ती अबॉर्शन करवाना, स्टेरिलाइजेशन, नसबंदी करवाना। और ये सभी काम वैसे मानवाधिकारों के खिलाफ थे, लेकिन चाइना में पिछले कई दशकों से ये हो रहा था। अब आबादी कंट्रोल तक तो ठीक है, लेकिन चाइना में भी भारत की तरह लड़के प्रेफर किए जाते हैं माँ बाप के द्वारा, खास करके ग्रामीण इलाकों में। तो ऐसे में हर माँ बाप की चाहत थी कि अगर एक ही बच्चा होना है तो फिर वो लड़का पैदा हो, लड़की किसी को नहीं चाहिए थी। तो यहाँ पर बहुत बड़ा जेंडर इम्बैलेंस हो गया था नाइनटीन नाइंटीज़ आते आते, क्योंकि अगर लड़की थी तो फिर उसको अबॉर्ट करवा दिया जाता था, कोख में गिरा दिया जाता था बच्चे को, और ऐसे में बहुत बड़ा जेंडर इम्बैलेंस कई प्रोविंसेस में, स्टेट्स में देखने को मिला। जिन माँ बाप के एक से अधिक बच्चे होते थे तो सबसे पहले तो सरकार उनसे जुर्माना वसूलती थी, तो लोकल अथॉरिटीज उनसे फाइन कलेक्ट करते थे और उसके बाद उन्हें जीवन का आगे का संघर्ष देखना पड़ता था, जैसे उनको स्टेट सपोर्ट नहीं मिलता था, दूसरे तीसरे बच्चे के इंश्योरेंस में प्रॉब्लम आएंगी, नौकरी के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो जिनके एक से ज़्यादा बच्चे हैं उनको प्रेफरेंस नहीं मिलती थी। तो ना केवल आर्थिक तौर पर बल्कि सामाजिक तौर पर और माँ बाप के करियर के लिए ये एक बहुत बड़ा निर्णय था कि अगर किसी को दो बच्चे पैदा करने हैं तो उसके लिए जीवन में काफ़ी कठिनाइयाँ थी। पब्लिक लाइफ में चाइना में बहुत सारी प्रॉब्लम्स उसे देखने को मिलती थी। रीसेंट एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, अभी कुछ ही महीने पहले एक चाइनीज दंपत्ति जिनके सात बच्चे हैं उन पर सरकार ने एक लाख डॉलर का फाइन लगाया। ये युआन में हो जाता है seven lakh eighteen thousand renminbi. इसको आपको मैं कंटेक्स्ट में बताता हूं कि चाइना की जीडीपी पर कैपिटा है दस हजार डॉलर के आसपास, तो उसका दस गुना फाइन यहां पर लगाया गया। भारत के संदर्भ में मैं बताऊं तो भारत की जीडीपी पर कैपिटा आती है डेढ़ लाख रुपए के आसपास, और इमेजिन करो कि उसका दस गुना फाइन किसी परिवार पर लगाया जाए, लगभग पंद्रह लाख रुपए का फाइन अगर भारत के कंटेक्स्ट में मैं समझाऊं तो एक आम परिवार के लिए ये कितनी बड़ी रकम है। केवल सरकार को फाइन देना है, बाद में आपको बच्चे तो पालने ही हैं अपने। लेकिन इस वन Child Policy का एक साइड इफेक्ट भी था। आबादी में जवान लोगों का प्रतिशत घटता जा रहा था। सन 2000 के सेंसस में 14 साल से कम उम्र के बच्चों की संख्या चाइना की आबादी में 23% थी। 2010 में ये 17% से भी कम रह गई। तब चाइना की सरकार ने यह निर्णय लिया 2010 के बाद कि अब समय आ गया कि इस वन Child Policy को धीरे धीरे रिलैक्स किया जाए। तो इन्होंने 2013-14 में अनाउंस कर दिया था और 16 में ऑफिशियली वन Child Policy को हटाकर टू Child Policy कर दिया कि दो बच्चे कर सकते हो आप, क्योंकि हम चाहते हैं कि आबादी बढ़े। तो चाइना की सरकार ने मिड 2010 में ये कहा कि 2020 तक हमें आबादी बढ़ानी है और जवान बच्चों को बढ़ाना है, यानी कि आबादी बढ़े और साथ साथ में उसमें जवान लोगों का प्रतिशत बढ़े, तभी हमारी आबादी एक सस्टेनेबल लेवल पर पहुंचेगी। तो ये इनका पूरा प्लान था। लेकिन 2020 में क्या आ जाता है, कोविड नाइनटीन पैंडेमिक, इसके कारण चाइना की आबादी बढ़ने की बजाय थोड़ी सी कम हो गई। तो ये टू Child Policy भी एक तरह से फेल ही हो रही है और चार सालों से ना केवल कोविड के कारण बल्कि उसके पहले से भी ये फेल हो रही है, क्योंकि अब चाइना में कॉस्ट ऑफ लिविंग इतना बढ़ चुका है कि दो चार बच्चे पैदा करके उनको पालना पोसना अपने आप में एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक चैलेंज है। तो चाइना में जो पढ़े लिखे माँ बाप हैं वो दो तीन बच्चे पैदा करना ही नहीं चाहते हैं, वो एक ही बच्चा पैदा करना चाहते हैं। तो शुरुआत सरकारी नियमों की मजबूरी के कारण हुई थी कि एक बच्चा पैदा करना जरूरी है, लेकिन अब चाइना में माँ बाप खुद ही अपनी मर्जी से एक बच्चा ही पैदा करना चाहते हैं, दो या तीन बच्चे उनको नहीं चाहिए। तो ये टू Child Policy आने के बावजूद दो बच्चे पैदा होने की जो दर है वो बहुत कम थी और कोविड नाइन्टीन के कारण तो बर्थ रेट और कम हो जाती है और चाइना की आबादी पिछले साल श्रिंक हुई है। हालांकि चाइनीज सेंसस ने 2020 में उसको थोड़ा सा छुपाने की कोशिश करी, लेकिन असलियत यही है कि उनकी आबादी घटी है और 2020 में नवजात शिशुओं के पैदा होने का प्रतिशत 15% डाउन था 2019 के कंपैरिजन में। तो कुल मिलाकर चाइना की बर्थ रेट ड्रास्टिकली गिरी है 2020 में और उसके पहले भी धीरे-धीरे वो गिर ही रही थी, चार सालों से लगातार वो गिर रही है। इसको मैंने डिटेल में एनालाइज किया था, एक वीडियो बनाया था, आप चाहें तो इसे भी देख सकते हैं सर्च करके, यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट उसका लगा दिया है। तो 31 मई 2021 को जब ये सेंसस के आंकड़े रिलीज हुए थे उसी समय के आसपास चाइना की सरकार ने घोषणा कर दी थी कि अब हम तीन बच्चों तक अलाउ कर देंगे कि शादीशुदा कपल्स तीन बच्चे पैदा कर सकते हैं। लेकिन अब चाइना की सरकार को लोग कोसने लग गए वहां के सोशल मीडिया पर यह कहकर कि भाई इतने मुश्किल से महिलाएं पढ़ी लिखी हैं, करियर में अच्छा कर रही हैं, अब महिलाओं पर सामाजिक दबाव बनेगा कि दो या तीन बच्चे पैदा करो। अभी तक ये था कि महिलाओं को एक बच्चा पैदा करना है और उसके बाद वापस अपने करियर पर फोकस करना है, लेकिन अब प्रोफेशनल करियर के रास्ते में दो या तीन बच्चे पैदा करने का जो सामाजिक दबाव है वो आएगा। इसको लेकर यंग चाइनीज जो है वो अपनी ही सरकार की आलोचना कर रहे थे। लेकिन अब सरकार ने एक डिटेल पॉलिसी जारी करी है चाइना में, जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारा लक्ष्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा हों और जो हमारी बूढ़ी होती आबादी है उसको हम चेंज करें, उसमें यंग लोगों का प्रतिशत बढ़ाया जाए। 2025 तक इनका टारगेट है कि एक ऐसी पॉलिसी एस्टैब्लिश हो जाए जो एक्टिवली बच्चे पैदा करने को सपोर्ट करती हो, जिसमें माताओं के लिए और नवजात शिशुओं के लिए बेहतर सर्विसेज हो, चाइल्ड बेयरिंग की कॉस्ट कम हो, बच्चे को पालना पोसने का जो खर्च है उसी के कारण लोग अब दो या तीन बच्चे पैदा नहीं करना चाहते, तो उसकी कॉस्ट को हम कम करेंगे, बेनिफिट्स देंगे ऐसे लोगों को जो मल्टीपल बच्चे हैं जिनके, उन एजुकेशन को सस्ता करने की कोशिश करी जाएगी, चाइल्ड केयर फैसिलिटीज़ बढ़ाई जाएंगी। तो बेसिकली सरकार पूरी मदद करेगी कि छोटे बच्चों की जो केयर है, उन्हें पालने पोसने का जो खर्च है वो कंट्रोल में हो और मिडिल क्लास को उसका सपोर्ट मिले, मिडिल या लोअर क्लास सभी को उसका सपोर्ट मिले। तो चाइना का जो फैमिली प्लानिंग और आबादी कंट्रोल करने का कानून है उसमें अब बदलाव किया जाएगा, उस कानून में ऑफिशियली बदलाव हो जाएगा आने वाले कुछ हफ्तों में। और जो पॉलिसी फाइन लगाने की थी कि अगर दो बच्चे हैं तो उन पर जुर्माना लगता था, वो अब हटा दी जाएगी पूरी तरह से। तो जितने बच्चे आप पैदा करना चाहते हैं आप करिए, फाइन कभी नहीं लगेगा। नौकरियों के आवेदन में अब ये बात नहीं पूछी जाएगी कि आपके कितने बच्चे हैं, और इसके आधार पर जॉब तो डेफिनेटली तय नहीं होगी। अभी स्कूल्स में भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन थे, जैसे एक बच्चा है तो स्कूल एजुकेशन उसकी फ्री होती थी, सेकंड बच्चे के लिए फ्री नहीं थी, तो ये वाले रिस्ट्रिक्शन भी हटाए जाएंगे। स्कूल एनरोलमेंट में भी नहीं पूछा जाएगा कि कितने बच्चे हैं। तो इस तरह के जो नेगेटिव फाइन्स ये सब लगा रखे थे, ये सरकार अब हटा रही है। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं की सेहत को ठीक रखने के लिए, जन्मजात बीमारियां ना हो इसकी जांच करने के लिए भी एक नई पॉलिसी लाएगी ताकि बच्चा और माँ दोनों की सेहत का पूरा ख्याल रखा जा सके। अगला इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि जो नर्सिंग सर्विसेज होती हैं, जैसे माताएं जो जॉब करती हैं वो अपने बच्चों को इन नर्सिंग सर्विसेज में ड्रॉप करके जा सकते हैं, यहाँ पर इनका ध्यान रखा जाएगा पूरे दिन, तो इनका खर्च अब कम होगा, यहाँ पर सब्सिडी देगी गवर्नमेंट। और साथ ही साथ तीन साल से छोटी उम्र के बच्चे जिनके हैं उनको टैक्स डिडक्शन मिलेगा। तो जैसे भारत में क्या होता है कि अगर कोई साठ साल से ऊपर का व्यक्ति है यानी कि सीनियर सिटीजन है, उनको टैक्स डिडक्शंस मिलते हैं। चाइना में अब जिनके बच्चे तीन साल से कम उम्र के हैं उनको टैक्स डिडक्शन मिलेगा ताकि ओवरऑल छोटे बच्चे का जो खर्च है वो माता पिता आसानी से उठा सकें। तो बच्चे की केयर और एजुकेशन का खर्च सरकार एक तरह से सब्सिडाइज कर रही है, नहीं तो उसमें सपोर्ट कर रही है, सब्सिडाइज नहीं कर रही तो। लेकिन सरकार ने यह भी स्पष्ट किया है कि जिनके एक बच्चा है उनको जो सुविधाएं मिलती हैं पहले से चली आ रही हैं वो चलती रहेंगी। ऐसा नहीं है कि सरकार डिस्क्रिमिनेट करेगी उन लोगों के खिलाफ जिनका अब केवल एक बच्चा है। तो चाइना में उनको रिवॉर्ड सिस्टम होता था एक, ठीक है, फाइनेंशियल असिस्टेंस वगैरह मिलती थी सरकार से जिन परिवारों का एक बच्चा है, तो वो चलती रहेंगी, ठीक है, उनमें कोई कटौती नहीं करी गई है। बेसिकली जो एक से ज़्यादा बच्चे वाले परिवारों के लिए नेगेटिव्स थे, फाइन, जुर्माना, वो सारे एस्पेक्ट हटा दिए गए हैं, लेकिन जो एक बच्चे के लिए पॉजिटिव्स थे वो सारे रखे गए हैं। इस पॉलिसी में ज़्यादा मातृत्व अवकाश की भी बातें करी गई है, यानी कि लंबी मैटरनिटी लीव और बेटर चाइल्ड केयर सिस्टम के बारे में भी सरकार ने कहा है। तो इस प्रकार से चाइनीज गवर्नमेंट ने अपना एक लॉन्ग टर्म विजन डॉक्यूमेंट जारी किया है regarding the population and child care services. आप लोगों का क्या कहना है, भारत में भी इस तरह की टू Child Policy होनी चाहिए? क्या आप लोग पॉपुलेशन कंट्रोल बिल से सहमत हैं कि देश में सभी पर एक या दो बच्चे पैदा करने का एक ब्लैंकेट बैन सा होना चाहिए? What do you guys think about it? Comment section में बताइएगा। भाषा की मर्यादा जरूर बनाए रखें और किसी भी प्रकार के अपशब्द इस्तेमाल ना करें, वरना उनको ब्लॉक कर दिया जाएगा। अगर आप UPSC exam की तैयारी कर रहे हैं तो भारत के बेस्ट Educators Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव पढ़ाते हैं। यहाँ पर बहुत सारी स्पेशल क्लासेस होती हैं, फ्री हैं, उनको आप देखिए। और यहाँ पर कुछ पेड कोर्सेज भी हैं, सब्सक्रिप्शन है, जैसे कि प्लस और आइकॉनिक। तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको पर्सनल गाइडेंस दी जाएगी मेंटोर्स के द्वारा और ये आपको जीएस मेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी कराएंगे। आप चाहें तो प्लस या आइकॉनिक जो भी कोर्स लें, अगर आप महिपाल कोड उसमें यूज करेंगे तो आपको 10% फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा, तो ये वाली प्राइसेस आपको पे नहीं करनी है। ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, लेकिन बेस्ट ये रहेगा कि इस वक्त आप जीएस और ऑप्शनल का कंबाइंड कोर्स लें, क्योंकि उसमें 45% डिस्काउंट अभी ऑनगोइंग है और उसमें 10% ये आपको कोड यूज करने पर ही मिलेगा। तो 49,600 रुपीज में आपको वो सारी सुविधाएं मिलेगी जो एग्जाम के लिए आपको चाहिए। जीएस और ऑप्शनल की classes, mains test series, prelims test series, printed किताबें, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज, ये सब कुछ आपको इस प्राइस में अभी मिल जाएगा और 1 अगस्त से प्राइसेस बढ़ने वाली हैं। इस सब्सक्रिप्शन पर अभी आपको एक्सटेंडेड वैलिडिटी मिल जाएगी, टेस्ट सीरीज तो फ्री है ही, ईएमआई ऑप्शन पर आप चाहें तो इसे ले सकते हैं, किताबों का सेट पूरा फ्री है और 2 साल का कोर्स अगर आप लेते हैं और आपका सिलेक्शन नहीं होता तो 1 साल एक्सटेंडेड वैलिडिटी आपको मिल जाएगी। यहाँ पर हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, जैसे ही सब्सक्रिप्शन ले बैच ज्वाइन कर लो, बैच में आपकी एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ाई करवाई जाएगी। नेक्स्ट मंथ फीनिक्स बैच में मेरी Medieval History की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं 19 अगस्त से। आपको मिडीवल पढ़ना है मुझसे तो 6 दिन के अंदर पूरा Medieval History यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा। सो ज्वाइन दिस कोर्स, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रविवार को कॉम्बैट आ रहा है, कॉम्बैट में हिस्सा लेकर प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कर सकते हैं और स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। तो ये जितने भी सब्सक्रिप्शन है इनको आप फ्री में अवेल कर सकते हो अगर आप कॉम्बैट में अच्छी रैंक लेकर आए। कॉम्बैट के अलावा 3 रेगुलर टेस्ट सीरीज हैं जिनमें डेली टेस्ट होते हैं, ये कंप्लीटली फ्री हैं, इनको यूज करो, प्रीलिम्स का स्कोर अपना बढ़ाओ, सिलेक्शन पाओ। Thank you very much for watching this, have a great day.